हेलो जी, वेलकम है आप सभी का मेरे YouTube channel Anupama blogs and beauty में। और ये जब मैं कल गई थी ना हस्बैंड के क्लिनिक पे, तो मैं बताई थी ना कि मैं मॉल भी गई थी, तो वहीं का मैंने शूट किया है, तो मैं आज अपलोड कर रही हूँ। तो ये ना जस्ट आते वक्त रास्ते में एक नया मतलब ये मॉल अभी ओपन हुआ है, तो वही हम लोग बस देखने आ गए थे, क्योंकि बच्चों की कपड़े वगैरह लेने हैं और बेटे का बर्थडे है पंद्रह तारीख को, तो फिर उनके भी कपड़े लेने हैं और ठंडी के भी कपड़े लेने हैं, क्योंकि बेटे का जितना भी कपड़ा था सब सूख गया है। <laughs> सूख गया है कि <laughs> क्या बोल रही हूँ, क्या क्या निकलता है मुँह से। <laughs> मतलब छोटा हो गया है, जो भी विंटर वाले कपड़े थे सब छोटे हो गए हैं। <laughs> तो वही बस हम लोग यहाँ पर आ गए थे देखने के लिए, ख़रीदने के लिए नहीं मतलब आए थे हम, बस सोचे ना कि रास्ते में तो चलो थोड़ा सा देख लेते हैं, अगर कपड़ा मिल जाएगा तो जब शॉपिंग करने आना होगा नेक्स्ट टाइम तो डायरेक्ट हम लोग यहीं पर आ जाएंगे। तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर सुंदर, बहुत ही अच्छे अच्छे कपड़े हैं, आप लोग देख ही सकते हो। तो मैं आगे भी दिखाऊंगी, देखिए। तो मैं उन लोगों से कहना चाहती हूँ जो लखनऊ के हैं और मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स और अड़ोसी पड़ोसी जो भी हैं आ, मेरे ब्लॉग्स देखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो न्यू मॉल खुला है ना पावर हाउस पर, तो आ, उसमें बहुत ही मतलब अच्छे अच्छे कलेक्शन आए हुए हैं, तो जिनको भी लेना हो तो प्लीज़ जाके ले सकते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे कपड़े हैं। तो ये देखिए, हम आ, सोच रहे थे ना कि अगर मुझे पसंद आए तो मैं बाबू के लिए एक सेट कपड़ा ले लूँ उनके बर्थडे के लिए। तो देखिए मैं यहाँ पर डायरेक्ट बाबू का मतलब लड़कों का जो था कपड़ा बच्चों का, तो वहाँ मैं देखने आ गई थी। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, बट आप लोग इसकी प्राइस सुनोगे ना तो पूछो ही ना, जैसे कपड़े अच्छे हैं वैसे प्राइस भी बहुत ही अच्छी अच्छी थी। <laughs> सच में इतने महंगे महंगे थे। अभी ये जो शूज़ वगैरह है ना, अभी मैं दिखाऊंगी किसी के मतलब उसका प्राइस दिखाऊंगी तो आप लोग देखना। तो कपड़े तो काफ़ी पसंद आ रहे थे बट इतना महंगा। और ये देखिए ये भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट ये वाइट और ब्लू में था, तो जैसे लग रहा था कि स्कूल का ड्रेस है
कुछ भी, कुछ भी।
तो। और इसमें का मतलब और कोई कलर नहीं था, तो इसलिए मुझे मतलब नहीं समझ में आ रहा था। और एक ये देखिए ये भी अच्छा था, बट इसकी प्राइस थी बारह सौ तेरह सौ सिर्फ शर्ट का, और अलग से अगर हम पैंट या जीन्स ले रहे थे तो उसका आठ सौ नौ सौ बारह सौ तेरह सौ ऐसे पड़ रहा था सिर्फ पैंट का, सिर्फ शर्ट का। तो पसंद तो बहुत आया, बट इतने महंगे कपड़े और बच्चों के मैं नहीं लेती, क्योंकि ना इनका एक सीज़न से ज़्यादा चलता ही नहीं है, छोटे हो जाते हैं, तो इतने महंगे लेने से कोई फ़ायदा नहीं होता। और देखिए एक ये भी पसंद आ रहा था, बट इसकी भी मतलब ये पंद्रह या सोलह सौ कुछ ऐसे था।
तो बस देख देख के मैं रख दे रही थी, मुझे नहीं समझ में आ रहा था, महंगे की वजह से मैं नहीं ले पाई।
ओ भाई मारो मुझे मारो।
और मैं सोची कि चलो ठीक है, हो सकता मैं मतलब बहुत ढूंढी कि हज़ार तक अगर मिल जाता है ऊपर नीचे का दोनों तो मैं ले लूँगी, बट मिला नहीं। हज़ार में ना सिर्फ शर्ट ही हो रहा था, सिर्फ मतलब ऊपर का ही हो रहा था। आठ आठ नौ नौ सौ के तो सिर्फ पैंट थे। तो इतना महंगा तो मैं तो ना अफोर्ड कर सकती हूँ और ना ही मैं बच्चों के लिए इतना महंगा कपड़ा लेती हूँ। और ये देखिए शूज़ वगैरह बड़े अच्छे अच्छे थे, इतने छोटे छोटे, इतने सुंदर सुंदर। और यहाँ पे देखिए ये भी, और जितने सुंदर सुंदर दिख रहे हैं ना उतने ही सुंदर इसकी प्राइस भी है। तो अभी मैं जस्ट दिखाऊंगी। और एक ये देखिए, ये वाला भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था, तो इसका भी वही था। और ये ना जो है आ, मतलब सोच रही थी कि उसको ले लूँ, बट उसमें का साइज़ नहीं था और वो बिल्कुल आ, इस मतलब इसी विंटर में ही पहन सकते हैं, तो इतना महंगा और एक सीज़न के लिए तो मैं बिल्कुल नहीं लूँगी। तो ये देखिए एक जूते का मैं प्राइस दिखा रही हूँ, देखिए एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे। <laughs> तो इतना महंगा कौन लेगा भैया, जिनका नंबर दो की कमाई है वही लोग के वही लोग लेंगे। <laughs> और ये देखिए छोटे छोटे जूती थे लड़कियों के लिए, तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। कलेक्शन तो वाकई बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे थे। और ये सब ना ब्रांड है, और जैसे इसमें जो मॉल खुला है ना, मतलब सारे ब्रांड ही हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे, स्पेंसर हो गया, मैक्स हो गया, ये सब। तो मुझे लगा कि मतलब मेरे लेने के मतलब जो मेरी बजट में लेने को मुझे हो जाएगा मैं ले लूँगी, बट मेरे बजट के बाहर था।
चल झूठा।
आ, मैं ना बच्चों के इतने महंगे कपड़े नहीं लेती, पंद्रह सौ दो दो हज़ार का मैं नहीं लेती, क्योंकि एक सीज़न ही पहनाना होता है तो उसके बाद से ये छोटे हो जाते हैं। और बिल्कुल कपड़ा वैसे कि वैसे ही रहता है, नया ही रहता है, बिल्कुल ख़राब भी नहीं हुआ रहता है, तो इसलिए मैं नहीं लेती हूँ। देखिए कितने अच्छे से डेकोर वगैरह किए हैं, अभी न्यू न्यू है ना, तो बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो देखिए वहाँ से हम लोग आ गए हैं नीचे, स्पेंसर करके था, तो उसमें हम लोग सोचे कि चलो वहाँ पर देख लेते हैं। तो आ, सबसे नीचे ग्राउंड में, आ, तो वहाँ हम लोग अभी जा रहे हैं, तो वहाँ पे अभी देखते हैं क्या कुछ पसंद आता है कि नहीं। अगर पसंद आता है तो फिर लेंगे, नहीं तो फिर यहाँ से रिटर्न ही हो जाना है। ये है देखिए, ये स्पेंसर है। और तो देखिए हम तो जहाँ अपना आइटम देखते हैं वहाँ घुस ही जाते हैं। <laughs> ये देखिए हम लोग का कुर्ती है ये, और ये देखिए बहुत ही सुंदर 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 मतलब कुर्तियाँ थी, नए नए कलेक्शन आए हुए थे, बट बहुत ज़्यादा महंगा महंगा था, तो इतना महंगा महंगा मैं नहीं ले पाती। <laughs> हाँ मैं लूँगी कब, एक आध दो तो ऐसे लूँगी महंगी कुर्तियाँ, जब मैं यूट्यूब से कुछ अर्न करने लगूँगी तब।
रुको जरा, सबर करो।
<laughs> सब्र तो है ही है, आठ नौ महीने से वीडियो डाल रही हूँ, सब्र ही कर रही हूँ। तो ये देखिए मैं हूँ, पहचानते हो कि नहीं आप लोग मुझे? तो वही मैं बस दिखा रही हूँ कि देख लो, पहचान लो, मैं ही हूँ।
तो देखिए अक्षय कुमार जी मुझे पहचानते हैं <laughs> कैसे शर्मा रहे हैं ना। तो चलिए ये देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे यहाँ पे भी कलेक्शन थे। या देखिए कितने अच्छे अच्छे ब्रांड में बिल्कुल पर्स थे और बहुत ही सुंदर लग रहे थे। देखिए सारे ब्रांडेड ही हैं, सब दो हज़ार, तीन हज़ार, छः हज़ार, पाँच हज़ार ऐसे कर कर के था। <laughs> मैं तो इतना कभी महंगा यूज़ ही नहीं की हूँ पर्स। मेरे पास वही पाँच सौ, छः सौ, तीन सौ तक का ही बस होगा पर्स। मैं ज़्यादा महंगा महंगा भाई हम लोग तो नहीं अफोर्ड कर सकते इतना महंगा महंगा। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ टी शर्ट वगैरह थे और नहीं समझ में आ रहा था यहाँ पर भी। और यहाँ पर था देखिए ये इयररिंग्स वगैरह थे, बहुत ही सुंदर सुंदर थे, बहुत ही अच्छे प्राइस भी थे इसके। स्लीपर्स वगैरह बच्चों के थे। यहाँ पे देखिए एक समझ में आया था, वो देखिए पीछे शर्ट, बट वो सिर्फ शर्ट था। उसके बाद से उसका पैंट हम लोग देख रहे थे तो वही तेरह सौ, चौदह सौ। तो मुझे मतलब कुल मिला जुला के कुछ भी समझ में नहीं आया। तो बस घूम लिया हमने, देख लिया, न्यू न्यू मॉल था तो हम सोचे चलो ठीक है देख लेते हैं। तो अभी हम लोग देखिए बस अब ऊपर चढ़ रहे हैं और सीधे यहाँ से हम लोग अब निकल जाएंगे।
और मेन काम हो चाहे नहीं, इनका काम हो ही रहा है।
तो देखा आप लोगों ने क्या बोल रहे हैं हस्बैंड <laughs> मतलब इन लोग को ना <laughs> हाँ अब मतलब एक तरह से सही ही बोले, और कोई काम हुआ ना हुआ इनका वीडियो तो बन ही गया, इनका काम हो ही रहा है। तो मतलब एहसान करते हैं हस्बैंड लोग, वीडियो बनाते हैं तो। <laughs> तो अभी देखिए अभी ये आ रहे हैं ऊपर और मैं तो यहाँ पर आकर खड़ी हूँ। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जब हम लोग निकल रहे थे ना तो हाँ एंट्रेंस में ही इतना अच्छा सा देखिए सेल्फी पॉइंट बना हुआ था, तो जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा था, सुंदर लग रहा था। तो मैं वहाँ पर बैठ के थोड़ा सा वीडियो शूट करवा लिया, उसके बाद से फ़ोटो वगैरह ले लिया। अब हम लोग निकल रहे हैं घर के लिए। तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पे एंड भी करती हूँ। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।